सभी दर्शकों को एक बार फिर मेरा नमस्कार। आज मैं आप सभी को इंट्रोड्यूस करा रहा हूं मिसेस अमरदीप कौर, जिनकी उम्र है तैंतालीस इयर्स। इनके हस्बैंड मिस्टर दलजीत सिंह, इनसे आपको इंट्रोड्यूस करा रहा हूं। नमस्कार जी, सत श्री अकाल जी।
सर
कैसे हैं सरदार साहब?
एकदम सर बढ़िया, एकदम मस्त, जिंदाबाद।
जैसा आप सभी लोगों ने सुना होगा कि अब टाइप टू diabetes को न सिर्फ कंट्रोल बल्कि इसका रेमिशन और रिवर्सल भी किया जा सकता है। और इसी सिलसिले में आज मैं आप सभी को मिसेस अमरदीप और दलजीत सिंह जी से मिलवा रहा हूं, जो हमारे साथ में फरीदकोट पंजाब से जुड़ेंगे। इनकी मिसेस की diabetes डायग्नोज हुई थी दो हज़ार सत्रह में, और जैसा अक्सर मैं आपको बताता हूं कि अब डाइटरी प्रोटोकॉल से इसका रेमिशन और इवन रिवर्सल किया जा सकता है। तो यहां पर एक परफेक्ट मिसाल इन्होंने दी है। अपनी diabetes का न सिर्फ रेमिशन किया है बल्कि उसका रिवर्सल किया है जी टी टी टेस्ट पास करके। दो हज़ार सत्रह में इनकी diabetes डायग्नोज हुई थी और अगस्त दो हज़ार तेईस में ये हमारे प्रोग्राम्स के साथ में जुड़े। उस समय इनका जो वजन था उसके पहले करीब सत्तर किलो था। ब्लड शुगर फास्टिंग में एक सौ पचास और खाना खाने के बाद में लगभग एक सौ नब्बे आती थी। वहीं H B A one C six point eight था और वजन जैसा मैंने बताया सत्तर किलो था। जब इन्होंने डाइटरी प्रोटोकॉल फॉलो करना चालू किया तो अब इन्होंने जी टी टी टेस्ट पास किया है। काफी समय पहले इनकी दवाइयां बंद हो गई, जिसके बारे में वो खुद आपको बताएंगे। और अभी इन्होंने जो जी टी टी टेस्ट किया उसमें इनकी फास्टिंग ब्लड शुगर थी पचानवे और पचहत्तर ग्राम ग्लूकोज पीने के एक घंटे के बाद में आई एक सौ तीस, दो घंटे के बाद में मात्र अठहत्तर। अब इनका जो H B A one C है वो आता है मात्र चार और इनका वजन है पचपन केजी, हाइट है पाँच पॉइंट दो, एकदम फिट टू नॉर्मल है। आइए जानते हैं उनका ये सफर कैसा रहा, ये अनुभव कैसा रहा। उन्होंने काफी शॉर्ट पीरियड रिकॉर्ड टाइम के अंदर अपनी diabetes का रिवर्सल किया है। नमस्कार जी, सत श्री अकाल जी।
सत श्री अकाल सर।
कैसे हैं आप लोग?
बढ़िया सर।
आपका diabetes को लेकर के आप लोग का एक्सपीरियंस कैसा रहा, किस प्रकार से क्या क्या हर्डल्स आई, आप लोगों को बताएं तो उनको मोटिवेशन मिलेगा, प्लीज।
जी।
सर दो हज़ार सतारह में मुझे diabetes डायग्नोज हुआ था।
हम्म
तो उसमें अ, मुझे काफी दिक्कत थी, बी पी था, थायराइड भी था और वेट भी बहुत ज्यादा था। तो मुश्किलें बहुत ही ज्यादा थी। तो इसलिए मैंने सोचा, पहले तो मैंने सोचा कि अपना वेट ही कम किया जाए, क्योंकि शुगर के बारे में तो पता ही नहीं था कि रिवर्स भी हो जाती है, ठीक भी हो जाती है, क्योंकि माइंड में यही भरा पड़ा था कि ये तो ठीक नहीं होगी।
हम्म राइट।
तो ऐसे करते करते तो मैंने आपकी वीडियोस देखी, तो मुझे लगा कि चलो करना चाहिए। पहले तो वीडियोस ही देख के छोड़ देती थी भी हाँ मतलब हो जाएगा, हो भी होता भी है या नहीं, एक फोन पर विश्वास भी नहीं आता।
सही बात, विश्वास नहीं आता।
तो
देखिए कैसा है, जो वेट है ना उसको बेसिकली यूज कर सकते हैं एज ए वेपन diabetes के रिवर्सल में। पर कई बार लोग क्या बोल देते हैं कि अगर आपने वजन घटाया तो आपकी diabetes रिवर्स हो जाएगी, जो पूरी तरह सही नहीं है। मैं अक्सर पेशेंट्स को क्या बोलता हूं, उस वेट को यूटिलाइज करो अपने diabetes के रिवर्सल में, और जल्दी होगी और अच्छे से होगी। पर ठीक है, कई लोगों का सोचना ये होता है वेट लॉस किया तो एटलीस्ट कंट्रोल में तो आ ही जाएगी।
हाँ जी सर।
पता है, फिर उसके बाद में कैसा रहा?
उसमें बाद अ, हमने आपसे मतलब ऐसे अ, राब्ता किया तो उन्होंने बोला कि हाँ आप स्टार्ट कर लें।
हम्म,
तो इनको बोला मैंने भी ये मैं करना चाहती हूँ, क्योंकि पहले भी हम कर चुके थे, इनको विश्वास नहीं था।
हम्म,
तो बोले कोई बात नहीं तो देख लो, अ, क्योंकि हम पहले भी कर चुके हैं। तो मैंने डरते डरते कहा कि <laughs> करवा दो आप एक बार देख लेते हैं।
नहीं, पर देखो सरदार साहब की बात नहीं है ये, सभी इन जनरल है।
तो
क्योंकि प्रॉब्लम क्या है मालूम है कि मेरे जैसे कुछ ही लोग हैं इंडिया में या ग्लोबली पचास सौ लोग होंगे जो diabetes डाइटरी प्रोटोकॉल से रिवर्स करवाते हैं, परंतु लाखों डॉक्टर्स ऐसे हैं जो बोलते हैं नहीं, आपको diabetes को मेंटेन रखना है दवाइयों से।
हाँ।
तो जब पेशेंट डॉक्टर के पास में जाता है और हर डॉक्टर एक सुर में बोलता है कि नहीं आपको लाइफ टाइम रहेगी, दवाई खानी पड़ेगी, तो मरीज को भी ये मुश्किल हो जाता है कि वो विश्वास कैसे करे।
हाँ जी।
Yes sir.
इसलिए अक्सर मैं क्या बोलता हूं कि जैसे आप लोगों के मैं इंटरव्यूज डालता हूं तो लोग उसको अधिक से अधिक अगर शेयर करते हैं तो लोगों को अवेयरनेस भी होगी और भरोसा भी होगा। और धीरे धीरे क्या होगा, क्योंकि आपके डॉक्टर्स ने किसी की भी diabetes आज तक रिवर्स नहीं की है तो उनको भी कॉन्फिडेंस नहीं आता। मैं ये नहीं कहता कि एलोपैथिशियन गलत है, वो पद्धति ही उस तरह की है ट्रीटमेंट की कि आपको लाइफ टाइम डायबिटिक ही होना पड़ता है, रहना पड़ता है, दवाइयों से आपकी ब्लड शुगर मैनेज की जाती है। मैं इसमें एक एग्जांपल देता हूं। आपके उधर तो ठंडी पड़ती है पंजाब में जम के।
Yes.
अभी सपोज करो उधर ठंडी के दिन में आपने अलाव जलाया, कैंप फायर लगाया। अब दिन में अगर चार बार आप उसमें लकड़ी डालोगे तो वो कैंप फायर कभी बुझेगा?
नहीं।
नहीं
चलता रहेगा लाइफ टाइम। उसी तरह से अगर मरीज एक बार डायबिटिक हो गया, सुबह दोपहर शाम रात अगर चार बार आप अपने बॉडी में कार्बोहाइड्रेट डालोगे तो शुगर बार बार बढ़ेगा। तो ये रिवर्स कैसे होगा?
यस
फिर होता क्या है, मान लीजिए आपने बच्चे को बोला भाई कैंप फायर में चार लकड़ी डाल दे, उसने चार की जगह आठ डाल दी, तो फायर और तेजी से उठेगी। तो ऐसे में आप बोलोगे भाई फायर तेजी से उठ रही है, एक गिलास पानी डाल दे तो थोड़ी धीमी पड़ जाएगी।
तो ये जो गिलास पानी डाला थोड़ी धीमी हो गई, वही काम आपकी दवाइयां करती हैं कि अपन ने कार्बोहाइड्रेट खाया सुबह में, शुगर स्पाइक करी दो सौ पहुंची, फिर एक गोली खा करके उसको डेढ़ सौ पे ले आए, फिर दोपहर होते होते फिर कार्बोहाइड्रेट ढेर सारा खाया, क्योंकि फीका कार्बोहाइड्रेट मेन कल्प्रेट है जो आपके अनाज में आ रहा है, रोटी में आ रहा है, चावल में आ रहा है, तो शुगर फिर स्पाइक करती है, फिर एक गोली खा लेते हैं, फिर
सर और वो तो लोगों को पता ही नहीं, फीके वाला कार्बोहाइड्रेट्स किसी को नहीं पता।
मालूम ही नहीं है। लोग क्या सोचते हैं कि मीठा वाला परहेज किया तो हो गया,
नहीं पता। वो पता है, वो पता है मीठे वाला।
बिल्कुल सर।
बराबर। तो फिर जब आपने ये सफर शुरू किया तो आगे फिर कैसे आपको ये चीज धीरे धीरे इंप्रूव हुई? अच्छा, क्या उस समय कोई दवाई आपकी चलती थी diabetes?
नहीं सर, जब
नहीं सर, एक मिनट सर, थोड़ा मैं आपको अ, सर मैं ना मेरे, मेरा नाम रंजीत सिंह है और अ, नमस्ते सर।
हाँ जी बोलो।
एक्चुअली जब आपसे वार्तालाप हुई ना, तो उससे पहले मिसेज की मेडिसिन चल रही थी गिद्दड़बाहा, पंजाब के अंदर गिद्दड़बाहा स्टेट, जहाँ से हम अभी हमारे एम पी साहब गए हैं, राजा वड़िंग साहब, तो वहां से इनकी मेडिसिन चल रही थी, वो आती थी हर वीक की।
हम्म। ओके। ओके। हम्म हम्म हम्म
पहले तो हमारी जैसे आपने इनको गाइड किया, वो हमारी मेडिसिन छूट गई।
हम्म। ओके।
नहीं तो हमको मालूम है कि हम लोग ऑफिस से छुट्टी लेकर के ऑफिस टाइम के बाद रात को जाना, कभी दिन में जाना, कभी जाना, क्योंकि मेरे यहाँ से नियर अबाउट अस्सी नब्बे किलोमीटर है वहाँ डॉक्टर था, तो उनकी चल रही थी वहाँ से, वो छूट चुकी है।
ओहो। हम्म हम्म हम्म
अभी सर मेरे को मालूम है कि जो खर्चा हम दवाई पे करते थे वो हमने सिर्फ खान पीने पे किया है, और ये जो शुगर इनका रिवर्स हुआ है वो सिर्फ एक खाने पीने के माध्यम से ठीक हुआ है।
हम्म। बराबर बराबर। सही बात, सही बात।
आपकी गाइडलाइन थी और ये मेरी मिसेज का जो अपना क्या बोलते हैं मेहनत थी और एक्सपीरियंस था, उससे हम उससे बहुत खुश हैं।
मैं प्लीज। सही। बराबर। मैं कई बार मेरे पेशेंट्स को भी बोलता हूँ, वो बोलते हैं कई बार कि साहब प्रोग्राम के हमारे पास में पैसे नहीं है, क्योंकि प्रोग्राम राइट पांच हजार से शुरू होते हैं और पच्चीस तीस हजार तक जाते हैं। तो कई बार, हाँ सिस्टर, हाँ ज्यादा नहीं है, पर सिस्टर ये आप बोल रहे हो क्यों?
सर कोई ज्यादा नहीं है, कोई ज्यादा नहीं है क्योंकि
क्योंकि आपको ये अनुभव मिला कि आपका उतना पैसा दवाई और दूसरी तकलीफ से बच गया।
हाँ जी।
और मरीज क्या सोचता है?
सर जो
मरीज सोचता है मेरे पास में पांच हजार या पंद्रह हजार या पच्चीस हजार जो है बहुत महंगा है, क्योंकि ये मेरे को एडिशनल डालना पड़ेगा। तो उसको कई बार बताना पड़ता है कि ये पैसा तो आपको दवाइयों के अंदर ही आपका फ्री हो जाएगा और लाइफ टाइम के लिए आप बचोगे दवाइयां खाने से, वो अलग, बॉडी डैमेज नहीं होगी, वो बेनिफिट अलग होगा। तो ये ग्रेजुअली जब इंसान प्रोग्राम में आता है तो ये बात उसकी कंसेप्ट क्लियर होती है कि उसकी सेविंग हो गई, पर शुरू में उसको क्या लगता है कि ये एडिशनल खर्चा है। प्लीज।
सर एक्चुअली मैं थोड़ा सा एक एक, एक चीज और ऐड करूंगा। जो आपकी फीस थी ना, हमने पे की है, उससे ज्यादा तो कहीं हम लोग पेट्रोल फूक चुके थे दवाई लाने जाने में ही, हमारा वो भी सेव हो गया।
हाँ हाँ जी, हाँ, बराबर, सही बात है, सही बात है, सही बात है।
चलो मैम,
तो फिर जब आपने डाइट शुरू किया ये अगस्त के बाद में, तो कैसे कैसे आपका ब्लड शुगर ड्रॉप होना चालू
सर कम होता गया मेरा।
हुआ?
पंद्रह दिन, पंद्रह दिन में ही अ, मतलब रिजल्ट आने लगा था।
हम्म हम्म।
तो मेरे ख्याल से मैंने पंद्रह दिन भी नहीं दवाई ली, मतलब वैसे जब मैंने
तो उस समय उस समय आपकी शुगर कितनी आती थी जब ये आपने चालू ही किया था तब?
उस समय तो वन वन फिफ्टी आती थी, वन सिक्सटी आती थी फास्टिंग।
ओके, और खाने के बाद की?
खाने वन एट्टी वन नाइन्टी मतलब इतनी।
और उस समय दवाई चालू था, जो एक सौ नब्बे आती थी वो दवाई के साथ में थी?
तो मैंने नहीं सर, नहीं सर, मेडिसिन नहीं खा रही थी, मैंने पहले ही बंद कर दी। मैंने सोचा कि मैं मेडिसिन नहीं खाऊंगी, क्या क्योंकि मैं पहले बहुत ज्यादा मेडिसिन खा चुकी थी।
Okay okay ओके मेडिसिन खाने से परेशान होके आपने मेडिसिन बंद करके डाइटरी प्रोटोकॉल पहले वीडियोस देख के शुरू किया, फिर प्रोग्राम ज्वाइन किया।
हाँ। हाँ जी। हाँ जी।
जब प्रोग्राम ज्वाइन किया तब तक आपकी दवाइयां आप बंद कर चुके थे, पर ब्लड शुगर एक सौ पचास और एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे आता था, बराबर।
हाँ जी। नीचे नहीं जा रही थी, नीचे नहीं जा रही।
अच्छा, H B A one C कितना था उस समय?
उस समय six point eight.
Six point eight था। फिर अब इस समय जब आपने G T T test pass किया, ये कभी हुआ?
सर नौ जून को हुआ था मेरा।
ओके, तो उसमें आपकी फास्टिंग और पी पी में फिर क्या शुगर लेवल्स आए?
सर अ, मेरा फास्टिंग तो नाइन्टी फाइव था, तो एक घंटे के बाद वन थर्टी और दो घंटे के बाद सेवेंटी एट था।
ओके, इसमें आपने ग्लूकोज पिया था या नॉर्मल मील लिया था?
ग्लूकोज।
जी सर, ग्लूकोज
ग्लूकोज
कितना ग्राम लिया उसमें?
लिया था
पचहत्तर ग्राम।
तो प्रॉपर।
पिचहत्तर ग्राम, मतलब पिचहत्तर ग्राम, हाँ पिचहत्तर ग्राम एक गिलास पानी में घोल के पिया, एक घंटे बाद एक सौ तीस आया और दो घंटे के बाद में अठहत्तर आया।
प्रॉपर वेट करके लेके आए थे।
तो ये परफेक्ट आपके diabetes का रिवर्सल हुआ है। अब रिवर्सल के बाद में आप अपनी डाइट में रिलैक्सेशन ले सकते हैं। जैसे अभी तक आपने पचास से सौ ग्राम कार्बोहाइड्रेट पर डे लेते थे, अब आप उसको बढ़ा के सौ से डेढ़ सौ ग्राम तक जा सकते हैं। इसके साथ में प्रोटीन सफिशिएंट लें पचास पचास ग्राम के आसपास तक आपके वेट के हिसाब से, और फैट सफिशिएंट लें। हम क्या करते हैं गलती कि प्रोटीन कम लेते हैं, फैट कम लेते हैं, उसको सब्सटीट्यूट कर देते हैं कार्बोहाइड्रेट से, तो वो इतनी कार्बोहाइड्रेट रिच डाइट हो जाती है कि वो हमारा वजन भी बढ़ाती है, फैटी लीवर और ढेर सारी बीमारियां लाती है। लोग क्या सोचते हैं कि हम कार्बोहाइड्रेट खा के स्वस्थ रहेंगे, फैट हम घटा दें, हार्ट की प्रॉब्लम से बचे रहेंगे, जबकि वो बात गलत है। आपको एक नॉमिनल क्वांटिटी में फैट और प्रोटीन अच्छी क्वांटिटी में लेना चाहिए, साथ में कार्बोहाइड्रेट एक लिमिट करके चलना चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा ले लें। तो अब ये आप बैलेंस बिठा के चलेंगे ना तो लाइफ टाइम आपको ना diabetes आएगी ना ओबेसिटी आएगी। ओके
सर मेरा एक क्वेश्चन था। सर मैं ना अ, मतलब फैट वगैरह अब लेने लगी थी जब मेरा जी टेस्ट, लेकिन पहले वाली मैं डाइट ही ले रही हूँ, मुझे वही ठीक लगती है।
हाँ जी,
पता नहीं क्यों मेरा दिल ही नहीं करता <laughs> कि मैं दोबारा उस।
बराबर। देखो अब आदत हो गया है, बात अलग है, क्योंकि कई बार पेशेंट मेरे से पूछते हैं कि हम कैसी डाइट ले सकते हैं, तो मैं उनको बोलता हूं कि भाई पहले जब भी आप डायबिटिक हुए उसके पहले आप एक्सट्रीम लेफ्ट पर थे, एक तरह की डाइट ले रहे थे। फिर जब हमने प्रोग्राम में लिया तो एक्सट्रीम राइट में आपको लिया, एकदम सख्त डाइट दी। फिर बाद में जब रिवर्सल हो जाए तो आपको बीच का रास्ता पकड़ना है, जिसके अंदर प्रोटीन और फैट सफिशिएंट लेते हुए कार्ब की एक कंट्रोल्ड मात्रा लेना है। ऐसा नहीं कि तीन सौ चार सौ ग्राम कार्ब लें और फिर पहले जैसे ही डायबिटिक या ओबीज हो जाए। तो इस तरह का यूजुअली हम लोग बोलते हैं। पर अगर आदत हो गया है ठीक है, थोड़ा उसमें रिलैक्सेशन ले सकते हैं, कभी मिठाई भी खा सकते हैं, तो अब आपका शुगर स्पाइक नहीं करेगा। अगर आप कभी आप मीठा डायरेक्ट स्वीट भी ले लेंगे, it will not spike. बोले
सर मेरे एक मेरा मुझे ऐसे लगता है कि मेरा वेट ना बढ़ जाए, मुझे बहुत टेंशन रहती है कि वेट मैंने बहुत मुश्किल से ऐसे की- मतलब घटाया है, वो ना बढ़ जाए।
ये बात तो सही है। देखो सत्तर किलो से आपने पचपन किलो पर लाया है तो ये पूरा मेहनत का काम है। आप विश्वास नहीं करेंगे, आपने तो घटाया है, मैं तो अब मेंटेन करने के लिए वन मील लेता हूं। आपको विश्वास नहीं होगा, मैं पिछले आठ महीने से एक साल हो गया, मैं एक मील लेता हूं और मेरा वेट मेंटेन रहता है।
हाँ वही।
वो बात अलग है कि मेरा वो एक मील जो है वो थोड़ा सा हैवी रहता है, पर मैं खुद दो मील नहीं लेता और मेरे को आदत हो गई है तो मैं कंफर्टेबल फील करता हूँ।
हाँ।
अभी भी मैं आपसे जो इंटरव्यू कर रहा हूं तो ये शाम का पांच बज के बीस मिनट है, मैंने कल रात आठ बजे का खाया हुआ है, तो मेरा उस तरह का आदत हो गया। पर मैं पेशेंट से इतना एक्सट्रीम पर जाने का नहीं बोलता। जिनको वजन घटाना होता है उनको बोलता हूँ खाली एक मील जो आपका मॉर्निंग का है वो छोड़ो। अब जैसे आपकी diabetes रिवर्स हो गई है तो आप दो मील ले सकते हो, सुबह ग्यारह बजे, शाम के सात बजे, या फिर पूरे तीन मील ले सकते हो, सुबह, दोपहर और शाम। पर फिर उनके पोर्शन साइज का प्रोटीन की क्वांटिटी को कंट्रोल में करके चलेंगे तो न लाइफ टाइम आप ओबीज होंगे ना आप डायबिटिक होंगे। अब जो
सर गेहूं का आटा यूज कर सकते हैं?
कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप गेहूं का आटा यूज करें।
तो सर केक
बोले
सर केक खा सकती है?
केक भी खा सकते हैं, ऑकेजनली खाने में कोई दिक्कत नहीं है, केक खाएं, पेस्ट्री खाएं।
आज हमें एक बहुत बड़ा
हाँ जी,
आज हमें एक ना बहुत बड़ा गिफ्ट मिला है। आज रात जो आने वाला छब्बीस तारीख है, उसका बर्थडे भी है।
हाँ हाँ, हम्म हम्म, अरे वाह, बहुत बहुत बधाई, many many happy returns of.
वो बच्चे बोल रहे थे मम्मा आपने ना सर से पूछना है भी आपने केक।
रात को बारह बजे केक काटना है।
बिल्कुल बिल्कुल खा सकते हैं केक, ऑकेजनल मिठाई केक खाने में कोई दिक्कत नहीं है। बस हमको रेगुलर कोई भी चीज नहीं लेनी है, जैसे ब्रेड रेगुलर सेवन ना करें, और करें तो फिर जो ब्रेड इसके अंदर अलाउड है वो लें। ऑल्टरनेट हर चीज के हैं, ब्रेड का भी ऑल्टरनेट है, राइस का भी ऑल्टरनेट है, नूडल्स का ऑल्टरनेट है, इवन आटे का ऑल्टरनेट है, तो हर चीज के ऑल्टरनेट है। पर अब आप अपने कार्ब में रिलैक्स होकर के हंड्रेड टू वन फिफ्टी ग्राम तक जा सकते हैं। डाइटिशियन उसके लिए आपको गाइड करेंगे कि किस प्रकार से उसका बाइफर्केशन हो। प्रोटीन सफाइस लें, पचास ग्राम तक लें, नो प्रॉब्लम। फैट सत्तर से सौ ग्राम तक लें पूरे दिन का, इंक्लूडिंग ऑल थिंग्स। जैसे आप नट्स वगैरह ले रहे हैं तो उसमें भी फैट आता है, उन सबको कंसीडर करते हुए तो रोटी पे घी लगा के ले सकते हैं, पराठे खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, और
सर अ, मुझे ऐसे लगता है कि मुझे बी पी ना बढ़ जाए, मैंने <laughs> घी नहीं खाती ना,
नहीं बढ़ेगा। आप खा करके देखो, नहीं बढ़ेगा ना। घी खाने से इतना वजन बढ़ेगा। मेन वजन बढ़ रहा है हमारी डाइट में कार्बोहाइड्रेट आने से, वो कार्बोहाइड्रेट लिवर में जाके फैट में कन्वर्ट होता है, वो फैटी लीवर बनाता है, साथ में ट्राइग्लिसराइड बढ़ाता है आपके ब्लड में और फैट के डिपोजिशन बढ़ाता है। तो जो भी लोग ओबीज हैं वो इस चीज पे विशेष ध्यान दें, वो लोग कार्ब बड़ी मात्रा में ले रहे हैं, ना कि फैट। बोले।
सर तो मैं ये पूछ रही थी कि अब मतलब जो डाइट है आगे मतलब कितना टाइम फॉलो करना है मतलब?
हाँ, अभी डाइट ज्यादा में ज्यादा दो से तीन महीना फॉलो करके आपके डाइट में रिलैक्सेशन लेना चालू करें। डाइटिशियन उसके लिए भी आपको ट्रेनिंग देंगे, जिससे आगे के लिए आपका वजन भी ना बढ़े, ना आप डायबिटिक हो। ठीक है, तो आप दोनों को ही बहुत बहुत बधाई, पूरे परिवार को। डेफिनेटली आज केक एंजॉय करें, आगे भी
सर
सर सर मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है कि मेरी वो रिवर्स हो गई।
करते हैं। नहीं नहीं।
तो
सर एक्चुअली ना मैं थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं। मैं उस दिन ना जैसे जी जी डी टेस्ट पास किया था, तो मॉर्निंग पहले हम सैंपल घर में ही, वो मेरा एक फ्रेंड था लैब वाला, उसको दे देने सैंपल, दूसरा हम वहां पर करवाने गए, तो तीसरे टाइम पे अकेले गए थे।
हम्म
तो मेरे पास जो अपना व्हाट्सएप के माध्यम से रिपोर्ट आ गई, तो मैंने वहां पे जो मेरे फ्रेंड्स थे सर्कल में जिसको शुगर था, तो मैंने उनके साथ शेयर किया अपना एक्सपीरियंस कि ऐसा कि आपकी भाभी को ये शुगर जो अपना भी रिवर्सल हो चुका है।
हम्म हाँ,
तो बोला क्या खाया था हमने, कुछ छोड़ना पड़ता है, कुछ खाना ही पड़ता है।
बराबर
तो मेडिसिन छोड़ रही थी, मेडिसिन खाई थी?
बराबर
नहीं, मेडिसिन कोई नहीं खाई।
बराबर।
तो बाकी सर बहुत अच्छा लगा हमें, लेकिन सर कई लोगों को विश्वास नहीं हो रहा कि ऐसे होता है, लेकिन सर वास्तव में हो गया है
हम्म। विश्वास नहीं होता, विश्वास नहीं होता, ये बात सही है। और दूसरा क्या है, आपके डॉक्टर्स ने किया नहीं है क्योंकि वो मेडिकल पद्धति उस तरह की नहीं है, मैं उनको दोष नहीं देता, वो पद्धति ही इस तरह की है, तो आप क्या कर सकते हो। और उन्होंने किया नहीं है, फिर एक सुर में सारे एम डी फिजिशियन आपके सिटी के बोलेंगे कि नहीं ये नहीं हो सकता। हालांकि अब कई डॉक्टर्स को पता है, अगर डॉक्टर ये बोलते हैं कि ये नहीं हो सकता तो वो भी गलत है, समवेयर they know कि हाँ ये हो सकता है, वो बात अलग है उन्होंने किया नहीं है।
कि कैसे पड़ेगा।
तो ये बोल सकते हैं भाई इसका अगर कोई ढंग का एक्सपर्ट मिले तो उसके थ्रू आप ट्राई कर सकते हो, पर उन्होंने किया नहीं है इसलिए वो ब्लंटली मना कर देते हैं, जो कायदे से ठीक नहीं है। पर आप दोनों को diabetes के रिवर्सल पर बहुत बहुत बधाई, आपके परिवार को बहुत बहुत बधाई। आप एंजॉय करें आज रात का पार्टी, मीठा भी लें, शुगर नहीं बढ़ेगा, और आगे के लिए dietitians guide करेंगे।
Thank you so much sir, धन्यवाद।
जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आपका समय निकालने के लिए बहुत बहुत आभार। आप दोनों को सुनकर के बहुत सारे लोगों को मोटिवेशन मिलेगा। Thank you very much.
thank you sir, thank you.
Thank you so much sir.
नमस्कार, सत श्री अकाल।